Welcome to Rajmith study. मैं हूं अभिषेक और आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं चैप्टर टू Exponents की Exercise 2A। और Exercise 2A के क्वेश्चन हम लोगों ने फोर तक के पिछली वीडियो में किए थे। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव से करने वाले हैं। देखो जनाब, यहाँ पर जो आपको क्वेश्चन नंबर फाइव दिख रहा है, यहाँ पर इवेल्युएट, यहाँ पर one by three power minus three और यहाँ पर ये सब दिया हुआ है, इसको सॉल्व करना है। अगर आपने पिछली वीडियो देखा है ना तो आपने इंट्रोडक्शन भी देखा होगा, और अगर आपने ये दोनों वीडियो देख ली भाई साहब तो आपको ना ये क्वेश्चन ना इजी से आसान हलवा लगेंगे। कैसे? अभी इन्हें बनाते हैं हलवा, बस खाना मत। देखो यहाँ पर वन बाई थ्री है और पावर है माइनस का थ्री हमारे पास, यहाँ पर वन बाई टू है, पावर है हमारे पास माइनस थ्री। अब जब इस तरीके से क्वेश्चन आएंगे ना, हमें क्या करना है, हम देख पा रहे हैं बीच में माइनस है, यहाँ पर डिवाइड है, हमें कुछ नहीं करना है। सबसे पहले पावर देखी हमने, माइनस है, माइनस है, हमें इस पावर को प्लस में बनाना है। कैसे? ये जो बेस दिख रहा है ना वन बाई थ्री, इसका रेसिप्रोकल करके आप रेसिप्रोकल करोगे तो ये थ्री ऊपर चला जाएगा, वन नीचे आ जाएगा, और पावर क्या है थ्री, ये माइनस की है अब प्लस की हो जाएगी। सेम यहाँ पर भी यही रूल है, टू बाई वन हो जाएगा और पावर माइनस से प्लस हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पर भी सेम यही करेंगे हम लोग, यहाँ पर हो जाएगा फोर ऊपर वन नीचे, यहाँ पर पावर माइनस थ्री। इतनी बात क्लियर है। अब देखो थ्री बाई वन है ना, इसको हम लोग वन थ्री लिख सकते हैं। वैसे ही टू बाई वन है, इसको हम लोग टू भी लिख सकते हैं और इसको फोर लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं। कोई दिक्कत है कमेंट कर देना भैया। चलो अब हमें क्या करना है, सिंपल सा इसमें हमने थ्री लिखा तो यहाँ पर हो गया थ्री का क्यूब, मतलब पावर थ्री है, यहाँ पर टू की पावर थ्री है, और इसको हटाया, डिवाइड किया, फोर की पावर, ये माइनस नहीं रहेगा प्लस बन जाएगी, ये थ्री हो गए। ठीक है, इसको देखो थ्री की पावर थ्री मतलब ट्वेंटी सेवन, कितना आ गया twenty seven, three into three into three, three three ज़ा नाइन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन आ गया, लिख दिया। टू की पावर थ्री मतलब two into two into two, two two ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, यहाँ पर एट आ गया। ठीक है, चलो अब यहाँ पर फोर की पावर थ्री मतलब फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर ज़ा sixty four, four into four into four क्या हो गया यहाँ पर सिक्सटी फोर, यहाँ पर लिख दिया हमने सिक्सटी फोर। इतनी बात क्लियर हो गई। इन दोनों को माइनस कर दोगे तो कितना आ जाएगा नाइनटीन, और यहाँ पर क्या हो गया डिवाइड, डिवाइड हो गया सिक्सटी फोर। अब इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं नाइनटीन बाई सिक्सटी फोर, बस यही हो गया आंसर। अगर आंसर नहीं आ रहा है ना तो कमेंट करके बता दो। अब नाइनटीन बाई सिक्सटी फोर है, अब इसे काट के देखो, जो भी अब इस नंबर को काट देगा ना उसको हम पिन कर देंगे उसके नंबर को, मतलब कमेंट को। चलो अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव हम लोगों ने कर लिया है, तो अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में। क्वेश्चन नंबर सिक्स कहाँ खो गया है, ये रहा क्वेश्चन सिक्स। देखो क्वेश्चन सिक्स को, जैसे हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व किया ना, सेम वैसे ही क्वेश्चन नंबर सिक्स है। हमने क्या देखा, यहाँ पर है four by three, one by four, power minus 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 है। हमें सबकी पावर पहले प्लस में करनी है, कैसे देखते जाओ। यहाँ पर इसकी पावर हमें प्लस में करनी है तो इसका रेसिप्रोकल करेंगे, थ्री ऊपर फोर नीचे, यहाँ पर प्लस वन। यहाँ पर रेसिप्रोकल करोगे पावर प्लस हो जाएगी तो फोर ऊपर वन नीचे, पावर प्लस हो गई। चलो इसको ऐसे ही रहने दो, अभी माइनस वन रहने दो, इसको सॉल्व करो। अच्छा थ्री बाई फोर पावर वन मतलब क्या हुआ, थ्री बाई फोर ही हुआ, कुछ तो चेंजमेंट नहीं हुआ इसमें। माइनस फोर बाई वन इसका मतलब क्या हो रहा है, फोर बाई वन, पावर तो वन है, कोई दिक्कत नहीं। चलो अब यहाँ पर क्या है हमारे पास, माइनस वन, ये वाली पावर यहाँ लगा दी। हमें क्या करना है, इसका एलसीएम ले लेना। एलसीएम हमने लिया, फोर आ गया, फोर को फोर से डिवाइड करेंगे क्या आएगा, वन आएगा, फोर वन जा फोर, वन आया, वन का थ्री से मल्टीप्लाई, थ्री वन जा थ्री। अब फोर को वन से डिवाइड करोगे फोर आएगा, फोर को वन से डिवाइड करोगे फोर टाइम जाएगा, फोर, फोर का फोर में मल्टीप्लाई, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन। इसको सॉल्व करो, यहाँ पर आ गया माइनस हमारे पास, ओके थर्टीन, यहाँ पर माइनस थर्टीन बाई हमें यहाँ पर फोर मिल गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ना पावर क्या थी, माइनस का वन था, यहाँ भी पावर क्या है, माइनस वन है। अब इसको माइनस हमें प्लस बनाना है, कैसे, रेसिप्रोकल कर देंगे, फोर ऊपर थर्टीन नीचे। अब क्या माइनस यहाँ पर रहेगा, नहीं, माइनस हमेशा ऊपर लगता है न्यूमरेटर में, यहाँ पर प्लस वन हो गया। अब वन लगाओ या फिर ना लगाओ ये आपकी मर्जी, नहीं लगाओगे तो भी आंसर यही है माइनस फोर बाई थर्टीन, और लगा दोगे पावर वन, क्योंकि वन पावर जो होती है ना इसका कोई मतलब नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन को हम लिख देते हैं। क्वेश्चन नंबर जो सेवन है वो है हमारे पास five minus one into three minus one bracket में minus one divide six minus one, ठीक है। ये है क्वेश्चन हमारे पास सेवन, वो गलती से लिख दिया था, सिक्स को ही दोबारा लिख दिया था, ठीक है। चलो अब देखो माइनस वन है, माइनस वन है, हमने देखा बीच में मल्टीप्लाई बेस जो है वो एक जैसा नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे, इस माइनस को पहले प्लस में चेंज करेंगे। तो प्लस में करने के लिए हमें रेसिप्रोकल करना पड़ेगा। रेसिप्रोकल करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसके डिवाइड में वन मान लेंगे, इसके भी डिवाइड में वन मान लेंगे, तो वन ऊपर चला गया, फाइव नीचे आ गया, तो ये प्लस वन हो गया। अब प्लस वन लिखने की ज़रूरत नहीं थी, जैसे कि यहाँ पर one by five plus one आया, अब इसको वन लिखने की ज़रूरत है नहीं, आप सिर्फ वन बाई फाइव लिख सकते हो। यहाँ पर मल्टीप्लाई, और यहाँ पर भी ऐसे ही करेंगे तो वन बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर भी हमारे पास क्या है, माइनस वन है, डिवाइड किया, यहाँ पर सिक्स भी माइनस का डिवाइड में वन किया तो इसका रेसिप्रोकल कर देंगे, फिर से यहाँ पर वन प्लस का हो जाएगा, लिखने की ज़रूरत नहीं है वन को, ऐसे ही करो। इसको सॉल्व करोगे फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, वन बाई फिफ्टीन, और फिर यहाँ पर माइनस वन है, डिवाइड वन बाई सिक्स। अब देखो यहाँ पर माइनस का, इसको अब प्लस में बनाना है, फिर से इसका रेसिप्रोकल, तो ये नीचे है ऊपर चला जाएगा, तो फिफ्टीन बाई वन, ठीक है। अब वन लिखने की ज़रूरत नहीं, प्लस वन ऐसे लिखा है हमने, लिखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, वन बाई सिक्स है। अब यहाँ पर हम फिफ्टीन को ऐसे लिख सकते हैं, वन फिफ्टीन बाई वन को सिर्फ फिफ्टीन लिख सकते हैं, डिवाइड की जगह पे मल्टीप्लाई और इसका रेसिप्रोकल, तो सिक्स हो जाएगा। डिवाइड में वन लिखने की बिल्कुल भी कोई ज़रूरत नहीं, बस सिक्सटीन, फिफ्टीन सिक्स हो जाएगा नाइन्टी, आ गया ये आंसर। यही हमें सॉल्व करना था, तो क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया हमारा सॉल्व। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एट में। देखो क्वेश्चन जो हमारा एट है इसमें क्या कह रहा है, पावर, अच्छा देखो टू और पावर ज़ीरो, हमने क्या आपको बताया था अभी बताते हैं। ये है हमारे पास इंट्रोडक्शन वीडियो का। इंट्रोडक्शन वीडियो में ये सब हमने समझाया था कब क्या कैसे होता है, जाओ और इसको ज़रूर देखो, नहीं देखा है तो। तो यहाँ पर ए अपॉन बी, अच्छा एक चीज़ और है, कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग क्वेश्चन करते हैं फिर दोबारा क्वेश्चन करने जाते हैं एक दो दिन बाद, तो हम लोग भूल जाते हैं। तो आप क्या किया करो, इंट्रोडक्शन देख लिया करो, बस इंट्रोडक्शन देखोगे तो आपको सब कुछ याद आ जाएगा। अब यहाँ पर हम क्या बता रहे हैं कि किसी भी नंबर का जो पावर होती है, कोई भी पावर अगर एक्सपोनेंट हमारी अगर ज़ीरो है तो उसकी वैल्यू हमेशा वन ही होती है। तो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर टू है, पावर में ज़ीरो है, तो इसका मतलब इसका जो वैल्यू होगी वन ही रहेगी। अब यहाँ पर देखो थ्री है, यहाँ पर पावर है माइनस वन, अब पावर माइनस वन है इसे प्लस में करना पड़ेगा, प्लस में करने के लिए डिवाइड में वन लिया और अब इसका हमने रेसिप्रोकल कर दिया, तो वन ऊपर थ्री नीचे, पावर माइनस से प्लस की बन चुकी है, इंटू ये हो गया थ्री की पावर टू हो गया, ठीक है। इतनी बात क्लियर समझ में आ गई। अब देखो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग नेक्स्ट पेज में आ जाते हैं। ओके, यहाँ पर कोई दूसरा पेज, चलो यहाँ पर आ जाओ, इसको ध्यान से समझो। यहाँ पर, यहाँ पर हमने लिखा one plus one upon three, ठीक है, अपॉन में वन। अब इसके आगे ही यहाँ पर कर रहे हैं, ओके, तो वन अपॉन वन कर दिया। अब इसको हम लोग एलसीएम ले लेंगे, इसका हम लोग एलसीएम ले लेंगे। देखो थ्री का स्क्वायर मतलब थ्री इंटू थ्री, थ्री का स्क्वायर मतलब three into three, three three से क्या हो गया नाइन, यहाँ पर हमने नाइन कर दिया। इसका एलसीएम आ जाएगा थ्री, और थ्री को वन से डिवाइड करोगे थ्री आएगा, थ्री का ऊपर मल्टीप्लाई तो थ्री आएगा। अब थ्री को थ्री से डिवाइड करोगे वन, वन का ऊपर मल्टीप्लाई तो यहाँ पर वन इंटू में नाइन, ठीक है। थ्री और वन क्या हो गया फोर, फोर बाई थ्री इंटू हो गया हमारे पास नाइन। अब देखो थ्री से नाइन कैंसिल, थ्री थ्री ज़ा नाइन और फोर थ्री ज़ा क्या हो गया ट्वेल्व हो गया। तो हमारा जो आंसर आया है वो आया है इसका ट्वेल्व। आंसर क्या मिल गया हमें ट्वेल्व। अब इसी के सेकेंड वाले में आ जाओ, ये वाला।
यहाँ पर पावर हम देख पा रहे हैं माइनस है, तो डिवाइड में वन लिख देंगे और इसका रेसिप्रोकल कर देंगे, तो वन बाई टू इंटू इसकी भी पावर माइनस में है तो इसका भी डिवाइड में वन करेंगे, इसकी रेसिप्रोकल कर देंगे तो वन बाई थ्री आ गया। अब ध्यान देना, फिर से हम बता रहे हैं वन बाई टू है और पावर क्या है, वन है, तो इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, वन लिखने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ वन बाई टू लिखना है। डिवाइड में आ जाओ, यहाँ पर क्या है हमारे पास टू और माइनस थ्री, तो इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो यहाँ पर वन ऊपर टू नीचे और पावर प्लस की हो गई यहाँ पर। अब इसको सॉल्व करो तो यहाँ पर आ जाएगा वन बाई थ्री टू जा हमें क्या मिल गया, सिक्स मिल गया। ठीक है, ये ब्रैकेट में तो पहले इसे सॉल्व करेंगे। अब डिवाइड में आ जाओ, अब यहाँ पर टू है ना, इसको one by two into one by two into one by two, मतलब तीन बार लिखेंगे क्योंकि पावर तीन है यहाँ पर। तो ये होगा टू टू ज़ा फोर और फोर टू ज़ा एट, एट आ जाएगा, मतलब कि वन बाई एट हम लोग यहाँ पर लिख देंगे। यहाँ लिखा वन बाई एट। अब इसके आगे का काम हम लोग यहाँ पर कर लेते हैं। वन बाई सिक्स है, वन बाई सिक्स लिखा। अब ये डिवाइड है, अभी तो हम लोग इसको सॉल्व नहीं कर सकते, बट डिवाइड को हम लोग मल्टीप्लाई में चेंज कर देंगे और इसका रेसिप्रोकल कर देंगे तो एट बाई वन हो जाएगा। अब इसको टू से कैंसिल कर सकते हैं, टू थ्री ज़ा टू फोर ज़ा, तो यहाँ पर हमें मिल गया फोर वन ज़ा फोर और थ्री वन ज़ा थ्री, फोर बाई थ्री हमें यहाँ पर मिल गया। और यही हो गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट के सेकंड पार्ट का हमारा सोल्यूशन। अब अगला जो क्वेश्चन है इसका तीसरा ये वाला, इसको देख लो, यहाँ पर यही क्वेश्चन है। चलो अब इसको करते हैं हम लोग। तो यहाँ पर जो इसका थर्ड क्वेश्चन है इसमें है वन बाई टू पावर है माइनस का टू, तो इसको पहले प्लस का बनाएंगे तो रेसिप्रोकल करेंगे, तो यहाँ पर टू ऊपर वन नीचे, पावर क्या हो गई प्लस की हो गई। अब देखो ये वन जो डिवाइड में आ रहा है इसकी लिखने की ज़रूरत नहीं है, चाहो तो लिखो या फिर सिर्फ टू ही कर दो। अब यहाँ पर भी माइनस का है तो इसको भी प्लस का बनाओ तो थ्री बाई वन और यहाँ पर भी टू, ये भी वन लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर भी वही चीज़ है, तो यहाँ पर फोर ऊपर वन नीचे और यहाँ पर है पावर प्लस की टू। अब देखो वन, टू बाई वन है, ठीक है, इसमें पावर टू लगी है तो इसको दो बार लिखो, two by one equals to four हो गया। अगर हम लोग डिवाइड में वन ना लेते ना तो टू इंटू टू करते तो भी यहाँ पर फोर आता है। अब यहाँ पर फोर बाई वन है, वन को हम नहीं लिखेंगे, सिर्फ फोर लिखेंगे, यहाँ पर फोर। ऐसे ही इसको सॉल्व करो, थ्री इंटू थ्री, थ्री थ्री ज़ा क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। फोर इंटू फोर, फोर फोर ज़ा क्या हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करो तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी नाइन। लो आ गया आंसर इसका थर्ड। आई होप आपको समझ में आ रहा है। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन को देख लो। यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर नाइन है ये थोड़ा सा अलग है, अभी तक हम लोगों ने इस तरीके के क्वेश्चन नहीं किए हैं, तो इसको ध्यान से देखो। कह रहा है find the value of x for which, हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है। यहाँ पर सबसे पहले देखो कि x है कहाँ पर, हम देख पा रहे हैं ये x है, हमें इस x की वैल्यू फाइंड करनी है। कैसे करेंगे चलो देखते हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पर क्या लिखा है फाइव बाई थ्री।
और यहाँ पर क्या लिखा है, फाइव बाई थ्री। हमने क्या देखा कि हमारा बेस सेम है। अब बेस सेम है तो पावर कुछ भी हो, माइनस की हो प्लस की हो, हमें घंटा फर्क नहीं पड़ता। हमने बताया था आपको इंट्रोडक्शन वीडियो में कि जब बेस सेम होता है तो पावर क्या होती है, ऐड हो जाती है। कब ऐड होती है, जब बीच में मल्टीप्लाई होता है। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे फाइव बाई थ्री और पावर को हम लोग ऐड करेंगे माइनस फोर, बीच में कर दिया प्लस और यहाँ पर माइनस का फाइव, ठीक है, equals to five by three और यहाँ पर पावर है हमारे पास थ्री बाई एक्स। इतनी बात क्लियर हो गई। चलो अब इधर आ जाओ, यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे तो फाइव बाई थ्री और फिर यहाँ पर देखो फाइव सॉरी फोर माइनस का, ये ब्रैकेट खुलेगा प्लस माइनस क्या हो गया, माइनस फाइव हो गया, इक्वल्स टू हो गया फाइव बाई थ्री और फिर यहाँ पर हो गया थ्री एक्स हो गया। इसको सॉल्व करेंगे फाइव बाई थ्री, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास माइनस माइनस प्लस और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास नाइन, पाँच और नौ, वो भी माइनस का नौ। यहाँ पर आ गया हमारे पास फाइव बाई थ्री और ये हो गया हमारे पास थ्री एक्स हो गया। इतनी बात क्लियर हो गई। अच्छा, अब यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि फाइव बाई थ्री यहाँ पर है, देखो ये माइनस का, इसको अभी ऐसे ही रहने दो। यहाँ पर बस इतना नोटिस करो कि फाइव बाई थ्री इधर भी है और फाइव बाई थ्री इक्वल के इधर भी है। तो एक चीज़ यहाँ पर एक रूल होता है, रूल याद रखना, क्या होता है कि जब हमारा बेस सेम होता है इक्वल के, है ना, तो पावर क्या होती है, आपस में इक्वल हो जाती है। जब कभी भी बेस हमारा आपस में इक्वल होता है, एक जैसा होता है और बीच में साइन क्या है, इक्वल का लगा होता है, तो पावर शुड बी इक्वल। फिर से समझो, अगर बेस हमारा एक जैसा है, ठीक है, बीच में इक्वल का साइन है, तो पावर भी हमारी आपस में इक्वल होंगी। तो सीधा अब हम लोग इसकी पावर लिखेंगे नाइन माइनस का equals to three x, got it. अब देखो जो ये थ्री आपको दिख रहा है ना, ये मल्टीप्लाई में एक्स के साथ, इधर आ जाएगा डिवाइड में, तो minus nine by three equals to x. इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पर माइनस थ्री एक्स मिल जाएगा, minus three equals to x. हमें x की वैल्यू ही फाइंड करनी थी और x की वैल्यू आ गई है माइनस थ्री, और यही हो गया क्वेश्चन नंबर नाइन का हमारा सोल्यूशन। आई होप आपको समझ में आ रहा है। यहाँ पर एक रूल है, इस रूल को याद रखना कि बेस अगर सेम है, बीच में इक्वल लग रहा है, तो पावर जो होगी वो आपस में इक्वल कह दी जाएगी, जैसे यहाँ पर है। Got it. अब क्वेश्चन नंबर हम लोग आते हैं टेन पे। क्वेश्चन टेन, क्वेश्चन टेन कहाँ है, कहाँ है, खो गया, चलो लिख लेते हैं इसे। क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया हमारा ना, ठीक है।
अब क्वेश्चन नंबर टेन को देखो, हमें क्वेश्चन नंबर टेन में भी वैल्यू फाइंड करनी है। पहले क्वेश्चन को लिखेंगे। क्वेश्चन है हमारे पास फोर बाई नाइन, पावर है हमारे पास four into four by nine, power है हमारे पास माइनस सेवन इक्वल्स टू, यहाँ पर है फोर बाई नाइन, पावर है यहाँ पर two x minus one. Question ने कहा है कि x जो ये आपको दिख रहा है ना, इस x की वैल्यू फाइंड करो। ये क्वेश्चन नंबर नाइन की तरह ही है। सबसे पहले इधर आ जाओ, यहाँ पर फोर बाई नाइन है, फोर बाई नाइन हमने देखा बेस सेम है जनाब, बीच में मल्टीप्लाई लगा है तो पावर क्या हो जाएगी, ऐड हो जाएगी। तो यहाँ लिखेंगे फोर बाई नाइन और पावर ऐड हो जाएगी मतलब फोर प्लस ब्रैकेट में minus seven equals to four by nine और यहाँ पर है टू एक्स माइनस वन, इसको ऐसे ही लिखा रहने दो। अब यहाँ पर हो गया फोर बाई नाइन और यहाँ पर हो गया फोर प्लस माइनस माइनस, यहाँ पर हो गया सेवन इक्वल्स टू हो गया फोर बाई नाइन और यहाँ पर हो गया हमारे पास टू एक्स माइनस, यहाँ पर हो गया हमारे पास वन। यहाँ पर आ जाओ, यहाँ पर लिखा हमने फोर बाई नाइन और यहाँ पर है हमारे पास माइनस थ्री, ठीक है, equals to four by nine और यहाँ पर है हमारे पास टू एक्स माइनस वन है। ये हो गया हमारे पास। अब हमें करना क्या है, देखो जनाब फोर बाई नाइन यहाँ है, फोर बाई नाइन यहाँ है, बेस सेम है और बीच में इक्वल्स टू लगा है। बेस सेम होगा और बीच में इक्वल का साइन होगा तो जो पावर होंगे ना, पावर ऑलवेज इक्वल, तो पावर हमारी भी इक्वल हो जाएंगे। तो टू एक्स माइनस वन हो गया। अब देखो ये माइनस का वन है, इक्वल के इधर आ जाएगा, माइनस थ्री माइनस वन, देखो माइनस का है इधर आएगा तो प्लस का बनेगा, इक्वल्स टू टू एक्स। यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर हो गया हमारे पास माइनस टू इक्वल्स टू, ये टू मल्टीप्लाई में इक्वल के इस साइड भेज देंगे, डिवाइड में आ जाएगा, ये हो गया डिवाइड में, कैंसिल कर दिया, माइनस वन मिल गया। और यही हो गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर टेन का हमारा आंसर, जो कि है माइनस वन। समझ में आ गया? आई होप आपको समझ में आ रहा है। अब सिर्फ तीन क्वेश्चन बचे हैं, उनको भी सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पर जो आप क्वेश्चन इलेवन देख पा रहे हो तो यहाँ पर लिखा है by what number should minus six power one be multiplied so that the product becomes nine minus one. Question क्या कह रहा है कि इस नंबर पे हम लोग क्या मल्टीप्लाई कर दे, किस नंबर का मल्टीप्लाई कर दे ताकि हमारा जो प्रोडक्ट है ना, जो हमारा आंसर होगा वो ये मिल जाए। ये क्वेश्चन कह रहा है। क्वेश्चन समझ में आया? नहीं आया होगा, अभी समझाते हैं। हमने क्या कहा कि क्वेश्चन ने क्या, हमने तो कुछ नहीं कहा, हमने तो ये कहा कि सब कुछ समझा देंगे, बस क्वेश्चन क्या कह रहा है ये आपको समझना है, वो भी हम समझाएंगे।
हमने कहा कि आपके पास एक नंबर है माइनस सिक्स जिसकी पावर है माइनस वन। अब क्वेश्चन कह रहा है कि इसमें हम लोग क्या कर दें, किसका मल्टीप्लाई कर दें, किस नंबर का मल्टीप्लाई कर दें, किस नंबर का मल्टीप्लाई कर दे ताकि हमें ना जो प्रोडक्ट है वो मिल जाएगा नाइन माइनस वन। ठीक, ये क्वेश्चन कह रहा है। हमें ये नंबर क्या करना है, फाइंड करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले लेट करेंगे, let let the required number, required number be x. हमने मान लिया कि यहाँ पर x है, तो इसको minus six power minus one into x कर दिया, equals to nine minus one. ठीक है, समझ गए ना, ये बात समझ में आ गई। चलो अब हमें क्या करना है, हमने सबसे पहले देखा कि हमारा जो पावर है ना माइनस वन, माइनस वन है, इसको हमें प्लस वन बनाना पड़ेगा। तो क्या करना पड़ेगा, इसका रेसिप्रोकल, डिवाइड में कुछ नहीं तो वन माना, वन ऊपर हो गया, सिक्स नीचे हो गया, और यहाँ पर माइनस हो गया, यहाँ पर आ गया प्लस वन। अब वन लिखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, इसको ऐसे ही छोड़ दो। जब प्लस वन हो जाए ना पावर में तो उसको बिल्कुल ना लिखो, कतई मत लिखो। एक्स इक्वल्स टू हो गया, इसको भी ऐसे ही करो, डिवाइड में वन हो जाएगा, वन ऊपर हो जाएगा, नाइन नीचे, बस। अब देखो इसको हम पहले लिख देते हैं वन बाई सिक्स, ये माइनस ऊपर ही रहेगा हमेशा, into x equals to one by six. इसको दोबारा इसलिए लिखा है क्योंकि यहाँ पर हमने ब्रैकेट में लिख दिया था, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पर देखो जो ये सिक्स है ये कहाँ है, डिवाइड में, डिवाइड में ना इक्वल के इस साइड भेज देंगे तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, किसमें, मल्टीप्लाई में। यहाँ पर ये माइनस वन है, ये मल्टीप्लाई में, देखो मल्टीप्लाई में है, इक्वल के इस साइड भेज देंगे, किसमें हो गया, डिवाइड में। यहाँ पर बचा क्या, सिर्फ एक्स। थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, यहाँ पर क्या आ गया, टू वन ज़ा टू, और यहाँ पर थ्री वन ज़ा थ्री, वो भी माइनस का थ्री आ गया। हमें पता है कि जो माइनस है ये कभी भी डिवाइड में नहीं होता, हमेशा ऊपर लिखते हैं, डिनोमिनेटर में माइनस नहीं होता, न्यूमरेटर में होता है। तो हमारा आंसर क्या आ गया, माइनस टू बाई थ्री। तो हमने क्या कहा कि ये वो नंबर है कि इस नंबर का अगर इस नंबर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। I hope you guys understand. कहीं भी कोई दिक्कत है कमेंट करो। चलो अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आ जाओ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी कुछ ऐसे ही है। ये कह रहा by what number should this, number क्या है हमारे पास, minus two by three, power है minus three, be divided so that the quotient may be four upon twenty seven minus power two है। ओके, क्या कह रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन कह रहा है इस नंबर से किस नंबर को डिवाइड करेंगे ताकि जो हमारा क्वोशेंट है ना वो four by twenty seven power minus three आ जाए, सॉरी माइनस टू आ जाए, ये क्वेश्चन कह रहा है। अब इस नंबर को हम लेट कर लेते हैं एक्स। क्या लेट कर लेंगे, एक्स लेट कर लेंगे, बिल्कुल ऐसे let the required number be x कर लेना, ठीक है।
अब इस नंबर का रेसिप्रोकल सबसे पहले कर दो, क्योंकि हमें ये माइनस से प्लस में बनाना है। तो थ्री ऊपर जाएगा, टू नीचे आ जाएगा, ये माइनस है तो यहाँ पर लग जाएगा माइनस। अब पावर यहाँ पर क्या हो गई हमारे पास, थ्री हो गई प्लस की, डिवाइड। इस जगह पे हमने एक x मान लिया है। अब ये भी माइनस का है ना, तो इसको हम लोग प्लस का बनाएंगे तो क्या होगा, ओके ट्वेंटी सेवन ऊपर फोर नीचे, रेसिप्रोकल, ठीक है। हम यहाँ पर चेक कर रहे थे कि हमने सही लिखा या गलत, कंफ्यूजन थी, बट हमने बिल्कुल सही लिखा है। चलो अब यहाँ पर इसको सॉल्व करो, कैसे, थ्री की पावर थ्री मतलब थ्री का थ्री बार मल्टीप्लाई, थ्री इंटू थ्री इंटू थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। हमें यहाँ पर क्या मिल गया, ट्वेंटी सेवन मिल गया, ठीक। टू की पावर थ्री मतलब थ्री टू, टू बार भी इसको ऐसे करेंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, डिवाइड एक्स। यहाँ पर है हमारे पास twenty seven, twenty seven into twenty seven लिख देते हैं डायरेक्ट ऐसे, डिवाइड में फोर इंटू हमने फोर कर दिया। हमने इसको मल्टीप्लाई नहीं किया, बिल्कुल नहीं किया। क्यों नहीं किया, क्योंकि अभी देखना ये कट जाएगा। देखो ये जो एट है ये डिवाइड में इक्वल के इस साइड भेज देंगे, मल्टीप्लाई में हो जाएगा twenty seven by four into twenty seven by हमने फोर कर दिया, इंटू ये डिवाइड में इधर जाएगा मल्टीप्लाई में, ऊपर मल्टीप्लाई, ट्वेंटी सेवन डिवाइड में इधर आएगा इक्वल के तो डिवाइड में आ जाएगा। देखो डिवाइड में है, सॉरी जस्ट वेट, अभी कुछ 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 एक सेकंड, हम्म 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 यहाँ पर ना एक हमें स्टेप करना चाहिए था। हाँ क्या करना चाहिए था, ये डिवाइड है ना, इस डिवाइड को हटा देंगे, मल्टीप्लाई बनाएंगे, क्योंकि इसके साथ हम लोग अभी सॉल्व नहीं कर पाएंगे। इसको मल्टीप्लाई बनाया, अब इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो एस एक्स का रेसिप्रोकल करना पड़ता है। हमेशा याद रखो, अगर हमें इस नंबर को सॉल्व करना है तो इस डिवाइड को हटाएंगे, मल्टीप्लाई लगाएंगे, और जहां पर जो भी नंबर होगा उस नंबर का रेसिप्रोकल, यहाँ पर डिवाइड में कुछ नहीं था, वन माना तो वन अपॉन एक्स हमारा रेसिप्रोकल आ गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एट डिवाइड में था, इधर चला गया तो किस में हो गया, मल्टीप्लाई में। यहाँ पर ट्वेंटी सेवन मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा तो ये डिवाइड में हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। अब यहाँ पर ट्वेंटी सेवन हमारा माइनस का भी रहेगा, देखो ये माइनस था ना इसलिए यहाँ पर माइनस हो जाएगा। चलो ट्वेंटी सेवन से ट्वेंटी सेवन एक कैंसिल, फोर टू ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, तो यहाँ पर क्या आ गया ट्वेंटी सेवन बाई यहाँ पर आ गया हमारे पास माइनस टू आ गया। हमें ये मिल गया, क्या मिल गया, ट्वेंटी सेवन बाई माइनस टू हमें मिल गया। अब देखो यहाँ पर है वन अपॉन एक्स। अब हमें क्या करना है, देखो इस एक्स को यहाँ भेजेंगे और इस माइनस टू को यहाँ भेजेंगे।
माइनस टू हमने यहाँ भेज दिया, ठीक है, एक्स को हमने यहाँ भेज दिया तो ये हो गया ट्वेंटी सेवन एक्स। अब ध्यान देना यहाँ पर माइनस टू है, यहाँ पर माइनस टू लिखा, ये ट्वेंटी सेवन एक्स के साथ मल्टीप्लाई में हो गया, इक्वल के इस साइड आ जाएगा डिवाइड में, तो यहाँ पर ट्वेंटी सेवन आ गया इक्वल्स टू एक्स। यही हो गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का answer. Minus two by twenty seven equals to x, x की वैल्यू हमें मिल चुकी है, यही हमें फाइंड करना था क्वेश्चन ट्वेल्व में, कर लिया फाइंड। देखो ये जो क्वेश्चन है ना, इसको इंपॉर्टेंट बना लेना। इस चैप्टर में अगर कोई क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो यही पूछे जाएंगे, दस ग्यारह बारह तेरह, इन्हीं चार में से कोई ना कोई क्वेश्चन आपसे पूछा ही जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेल्व हो गया है। अब आते हैं लास्ट क्वेश्चन में, हम लोग बिल्कुल आखिरी पड़ाव में आ चुके हैं, जो कि है ये most important question of this chapter, got it. यहाँ पर है five two x plus one divide में this equals to this, find the value of x. हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, कैसे करेंगे चलो करते हैं। बहुत इजी क्वेश्चन है, यहाँ पर हम लोग कर लेते हैं, कुछ खाली पेज पड़ा है क्या कोई, सब भर गए हैं, अरे कुछ भी खाली नहीं है, चलो इसके पीछे ही कर देते हैं, इसके पीछे करेंगे, ये साफ है थोड़ा सा। चलो क्वेश्चन को पहले हम नोट कर लेते हैं। देखो क्वेश्चन बोल क्या रहा है, क्वेश्चन ने कहा है कि आपके पास एक वैल्यू है क्वेश्चन थर्टीन, और ये कह रहा है आपके पास है फाइव की पावर टू एक्स प्लस वन और यहाँ पर है डिवाइड ट्वेंटी फाइव, ठीक है, इक्वल्स टू वन हंड्रेड twenty five. अब कह रहा है कि भैया एक्स की वैल्यू है ना जो, ये फाइंड करो, एक्स कहाँ है, यहाँ है, ये वैल्यू फाइंड करो। अच्छा बताओ अभी कुछ हम लोग कर सकते हैं, कैलकुलेशन कुछ हो सकती है? बिल्कुल भी नहीं, बट हम लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं बीच में डिवाइड है। अगर हम लोग यहाँ पर डिवाइड को हटा दें और यहाँ पर मल्टीप्लाई लगा दें तो क्या होगा, यहाँ पर ये जो नंबर है इस नंबर का रेसिप्रोकल होगा। अब डिवाइड में कुछ नहीं दिख रहा तो वन ले लो, तो रेसिप्रोकल मतलब वन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव हो गया, ठीक है, इक्वल्स टू वन हंड्रेड यहाँ पर हमने कर दिया ट्वेंटी फाइव। इतनी बात क्लियर। अब यहाँ लिखा हमने फाइव की power two x plus one equals to, देखो ये डिवाइड में इक्वल के इस साइड चला जाएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव इंटू हमने कर दिया यहाँ पर ट्वेंटी फाइव, ये हो गया, ठीक है। इसको हमने लिखा फाइव और यहाँ पर लिखा टू एक्स प्लस वन। अच्छा यहाँ पर वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव है, वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव है ना, फाइव इंटू फाइव इंटू फाइव, क्योंकि फाइव इंटू फाइव क्या होता है ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर है इंटू फाइव, और ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव क्या होता है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को अगर हम इस तरीके से लिख दें तो कोई दिक्कत है नहीं ना। तो चलो हमने लिख दिया फाइव इंटू फाइव इंटू फाइव, ठीक है। अब ये मल्टीप्लाई है, यहाँ पर लगा दिया। अब इस ट्वेंटी फाइव को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं five into five, five into five मतलब ट्वेंटी फाइव होता है, तो फाइव इंटू हमने फाइव लिख दिया। अब गिनो कितने फाइव हो गए, वन टू थ्री फोर फाइव, पाँच फाइव हो गए। कितने हो गए, पाँच हो गए।
तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं फाइव की पावर फाइव, फाइव की पावर हम लोग फाइव लिख सकते हैं, चलो बिल्कुल लिख सकते हैं। यहाँ लिखा five two x plus one. अब देखो आपको याद होगा हमने बताया था कि जब कभी भी हमारा बेस सेम होता है और बीच में इक्वल लगा होता है तो जो पावर होती है वो आपस में इक्वल हो जाती है। तो हम लोग लिखेंगे two x plus one equals to five, got it. ये लिखेंगे, डायरेक्ट लिख देंगे। क्या लिखेंगे, जब हमारा बेस सेम होता है, कब लिखेंगे, जब बेस सेम होगा बीच में इक्वल होगा तो पावर शुड बी इक्वल। अब देखो यहाँ पर क्या हो गया हमारे पास टू एक्स, ये वन प्लस का इधर जाएगा माइनस का हो जाएगा तो माइनस वन, इधर आ जाएगा हमारे पास फोर, अब टू मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा डिवाइड में, तो यहाँ पर आ गया हमारे पास टू। हमें x की वैल्यू यहाँ पर टू मिल गई है। आई होप आपको समझ में आ गया है। और यहाँ पर x की वैल्यू टू मिलते ही हमारी ये एक्सरसाइज टू ए पूरी समाप्त हो गई। सो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो कमेंट करो, शेयर ज़रूर करो, शेयर ज़रूर करो, ठीक है, और लाइक करके जाओ। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो घूसा मार के सब्सक्राइब कर दो, बस फ़ोन नहीं टूटना चाहिए, नहीं तो तुम टूट जाओगे घर पे। तो यहाँ पर टू ए हमारी हो गई है। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज टू बी। क्या सॉल्व करेंगे, एक्सरसाइज टू बी। तो एक्सरसाइज टू बी में कुछ खास है नहीं, बहुत सिंपल सिंपल ये एक्सरसाइज है। कैसे करना है हम बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में, और इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। कमेंट करके ज़रूर जाना, वरना बहुत मार खाओगे।